Hello student, welcome back to my YouTube channel. आज के हम इस वीडियो में 11th क्लास का एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन को समझेंगे और उसे याद भी करेंगे। यदि आपको ये आंसर याद हो जाता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। चलिए तो हम सबसे पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। तो क्वेश्चन में लिखा है इन what base मतलब किस तरीके से, do you think मतलब होता है आपको क्या आपको लगता है, बी मतलब होता है हम, कुड मतलब सकते हैं और हेल्प मतलब क्या होता है मदद करना, हम मदद कर सकते हैं और प्रिवेंट मतलब होता है रोकना होता है, हम रोकने में मदद कर सकते हैं। और किसके, एक्सटिंक्शन मतलब होता है विलुप्त होना, ऑफ मतलब के और काय के, लैंग्वेजेस मतलब होता है भाषा और dialects मतलब होता है क्या, बोलियां को बोलते हैं। तो बोली और भाषा के विलुप्त होने को क्या कर सकते हैं, हम रोक सकते हैं। तो वो पूछ रहे हैं कि ये कौन से तरीके हैं जो हमारी हेल्प करेंगे। तो हमको क्या बताना है इसमें, वो तरीके बताना है जो हमारी क्या कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं। किस चीज़ में हेल्प कर सकते हैं, प्रिवेंट मतलब रोकने में, किस चीज़ को रोकने में, एक्सटिंक्शन मतलब होता है विलुप्त होने में, और किस चीज़ के विलुप्त होने को रोक सकते हैं, लैंग्वेज और dialects मतलब बोली होती है, तो बोली और भाषा के विलुप्त होने को रोका जा सकता है। तो हमको वो तरीके बताना है जो हमारी सहायता करेंगे। चलिए तो आंसर को देख लेते हैं। तो आंसर में लिखा है extinction of the languages and dialects मतलब विलुप्त होना, और किसका विलुप्त होना, लैंग्वेज का और dialects मतलब बोलियों का जो विलुप्त हो रहे हैं ना, कैन भी मतलब सकते हैं और प्रिवेंटेड मतलब रोका जा सकता है। इन दो चीज़ों के विलुप्त होने को रोका जा सकता है। और थ्रू मतलब होता है के माध्यम से, और काय के माध्यम से, फॉलोइंग मतलब होता है निम्नलिखित और रीजन मतलब होती है कारण, निम्नलिखित कारणों के माध्यम से इन दो चीज़ों के विलुप्त होने को रोका जा सकता है। चलिए तो पहला कारण क्या लिखा है, ट्रांसफरिंग करना है मतलब स्थानांतरण करना है। कितनी चीज़ों का स्थानांतरण करना है, दो चीज़ों का। कौन कौन सी, वोकेबलरी का और dialects का। Dialects मतलब बोली होता है और वोकेबलरी मतलब शब्दावली या शब्दकोश को बोलते हैं। हमें इन दो चीज़ों का क्या कर देना है, ट्रांसफर कर देना है। इसलिए क्या लिखा है, ट्रांसफर करना है किस चीज़ का, वोकेबलरी का और काय का, dialects का करना है। ये जो वोकेबलरी है या ये बोली है वो किस चीज़ की, ऑफ लैंग्वेज की, और कहाँ ट्रांसफर कर देना है, to the next generation. Generation मतलब क्या होता है, पीढ़ी। अगली पीढ़ी को हमको ये दो चीज़ें क्या कर देना है, ट्रांसफर कर देना है। क्या लिखा, क्या लिखा है, किसी जो एक जो भाषा है ना, उस भाषा की वोकेबलरी को और dialects मतलब बोली को क्या कर देना है भाई, ट्रांसफर कर देना है भाई। कहाँ कर देना है, टू द नेक्स्ट जनरेशन में कर देना है भाई, अगली पीढ़ी में स्थानांतरण कर देना है। ये पहला कारण हो गया। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, हम अपनी भाषा और बोली को विलुप्त होने से बचा सकते हैं। चलिए दूसरा रीजन देख लेते हैं। तो दूसरा रीजन में क्या लिखा है? टीचिंग करनी है, मतलब पढ़ाना है। किस चीज़ को पढ़ाना है? लैंग्वेजेस मतलब भाषाओं को पढ़ाना है। कहाँ पढ़ाना है? कॉलेज में। और कहाँ पढ़ाना है? यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाना है। क्या लिखा है इस सेंटेंस में? आपको क्या करना है भाई, हम सब लोगों को क्या करना है? टीचिंग करनी है। किस चीज़ की टीचिंग करनी है, किस चीज़ को पढ़ाना है? लैंग्वेजेस को पढ़ाना है। कहाँ पढ़ाना है? कॉलेज में पढ़ाना है। और कहाँ पढ़ाना है? यूनिवर्सिटी में। ये स्थान लिखे हैं पढ़ाने के, हमें इसको पढ़ाना है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इन भाषाओं और बोलियों को विलुप्त होने से बचा सकते हैं। और पढ़ाने के साथ साथ क्या करना है? इनकरेजिंग मतलब उत्साहित करना है। किसको उत्साहित करना है भाई? स्टूडेंट को उत्साहित करना है। किस लिए उत्साहित करना है? टू स्पेशलाइज मतलब होता है विशेषज्ञ बनने के लिए उत्साहित करना। और काय में? इन मतलब में द सेम मतलब वही मतलब उसी भाषा में ये प्रोनाउंस आ गया है। द सेम मतलब उसी भाषा हमको जो हम भाषा पढ़ा रहे हैं उन भाषाओं को विशेषज्ञ बनने के लिए बच्चों को हमको क्या करना है? उत्साहित करना है। तो दूसरे रीजन को देख लेते हैं क्या लिखा है। टीचिंग करनी है भाई। किस चीज़ की टीचिंग करनी है, किसको पढ़ाना है? लैंग्वेजेस को पढ़ाना है। कहाँ? उनके नाम लिखे हैं, कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाना है। पढ़ाने के साथ साथ क्या करना है? इनकरेजिंग करना है। किसको? स्टूडेंट को। किस लिए उत्साहित करना है विद्यार्थियों को? ये तो लिखा है स्पेशलाइज मतलब होता है विशेषज्ञ बनने के लिए, उसका ज्ञान प्राप्त करने के लिए। काय का? इन द सेम मतलब उस भाषा का ज्ञान प्राप्त करने के लिए। चलिए तीसरा कारण देख लेते हैं क्या लिखा है। टीचिंग करना है मतलब पढ़ाना है। किसको? चिल्ड्रन को पढ़ाना, बच्चों को पढ़ाना है। क्या पढ़ाना है कि वो क्या करें? टू यूज मतलब प्रयोग करें। किसका? देयर मदर टंग मतलब अपनी मातृभाषा का क्या करें, वो प्रयोग करें। क्या है तीसरा कारण? टीचिंग करनी है। किसको? चिल्ड्रन को। काय के लिए सिखाना है, क्या पढ़ाना है कि वो क्या करें? टू यूज मतलब प्रयोग करें। किसका? देयर मदर टंग मतलब अपनी मातृभाषा का क्या करें, वह प्रयोग करें, उसको बोलें। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों चीज़ों को हम बचा सकते हैं। कितने रीजन हो गए? तीन रीजन हो गए। लास्ट वाले को देख लेते हैं तो क्या लिखा है? रिस्पेक्टिंग। रिस्पेक्टिंग मतलब क्या होता है? सम्मान करना है। किसका सम्मान करना है? वंस लैंग्वेज मतलब सभी भाषा, सभी व्यक्तियों की भाषाओं का हमको क्या करना है? सम्मान करना है। लास्ट में क्या लिखा है? रिस्पेक्टिंग करनी है मतलब हमको सम्मान करना है, सम्मान देना है। किस चीज का? तो लिखा है वंस लैंग्वेज मतलब सभी व्यक्तियों की जो अपनी अपनी भाषा है उन सभी भाषाओं को हमको क्या करना है? सबका सम्मान देना है। तो इस प्रकार से हम इन चार कारणों से हम क्या कर सकते हैं, हमारी लैंग्वेज मतलब हमारी भाषा और बोली को बचा सकते हैं।